क्रैक ज़िंदगी भर के लिए ख़त्म कर देंगे। प्लास्टर के बाद जो लोग देखते हैं ना इस टाइप से क्रैक, ये क्रैक ज़िंदगी भर के लिए नहीं आएगा। क्या आप मानते हो? बिल्कुल। देखो मैं जो जो प्रोसेस बता रहा हूँ वही होता है। खासकर लोग बोलते हैं कि वैसा घर जो पहले पिलर ढलाई होता है उसके बाद ईंटा की चुनाई होती है तो उसमें क्रैक आता है। सेम इसमें भी हुआ है, पहले पिलर ढलाई हुआ है उसके बाद ईंटा की चुनाई हुई है। तो ये घर तो अच्छा बना है लेकिन इसमें क्रैक आएगा। और कुछ घर होते हैं जो पहले ब्रिक वर्क करवा देते हैं, ईंटा की चुनाई, उसके बाद पिलर ढलाई करवाते हैं, उस घर में क्रैक नहीं आता है। ये चीज़ें आप देखा ही नहीं, बताओ, ये चीज़ें तो आपने देखा होगा। तो वो घर आपका सही नहीं माना जाता है। वो अगर आपका भूकंप आ रहा है तो घर आपका जल्दी ख़राब हो जाएगा, टूट जाएगी बहुत जल्दी। आपको कभी भी पहले पिलर की ढलाई करवानी चाहिए, देन आपका ब्रिक वर्क करवाना चाहिए। तो ये अगर प्रोसेस अपना रहे हो तो क्या है आपका, ये देखो साइड साइड से क्रैक आ जाएगा, ठीक है। ये प्रोसेस अपनाओगे तो साइड से क्रैक आ जाएगा। इससे बचने के लिए क्या करें, घर भी अच्छा बनाना है, इससे बचना भी है। तो इससे बचने के लिए आपका एक चिकन मेस आता है। क्या आता है? चिकन मेस, जो ये पिलर के साइड में लगा के उसके बाद इसमें प्लास्टर कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है इसमें? प्लास्टर। ये साइड में पूरा अच्छी तरीक़ा से चिकन मेस चपका दिया जाएगा पिलर के साइड में पूरी अच्छी तरीक़ा से, देन उसके ऊपर वो प्लास्टर कर दिया जाता है। तब जाके जीवन में कभी भी क्रैक नहीं आएगा। ये जो है पाइप लाइनर पूरा अच्छी तरीके से ढक जाएगा, देन उसमें क्रैक कभी नहीं आने वाला है। तो ये होता है इसका ओरिजिनल प्रोसेस। और ये रीज़न क्या है, किस कारण से होता है, इसको सुन लो। देखो ये जो पिलर होता है, पिलर के अंदर क्या डाला होता है, सरिया होता है ना, स्टील। अब पिलर के अंदर जो स्टील डाला होता है तो इसका अपना एक नेचर होता है कि ठंडा और गर्मी में ये सिकुड़ने का काम करता है और फूलने का काम करता है, करता है ना। तो ये देखो दोनों अलग मैटर है, मटेरियल है, तो दोनों अलग मटेरियल होने के वजह से ये क्रैक डेवलप कर। इसको थोड़ा अगर टेक्निकल टर्म में समझो तो ये चीज़ें है, थर्मल एक्सपेंशन इसको बोलते हैं कि गर्मी की वजह से ये एक्सपेंड करता है, फिर सिक्योरता है, ये चीज़ें होता है। तो ये अगर देखो जैसे आपका मैक्सिमम रास्ता वगैरह बनता है वहाँ पे भी क्रैक होता है, जहाँ पे भी देखते हैं ढलाई वाला काम होता है तो वहाँ पे क्रैक वगैरह सब डेवलप होता है। ब्रिज देखते होंगे तो ब्रिज में क्या करता है, लोग कट लगा देता है।
वहाँ पे एक्सपांसन ज्वाइंट देता है, थोड़ा सा स्पेस दे देता है। अगर वो फैलेगा भी तो वो एडजस्ट कर लेगा, टूटेगा नहीं। इसी के लिए हम अपने घर में तो कट नहीं लगाएंगे, इसीलिए हम वहाँ पर चिकन मेश हम प्रोवाइड कर देंगे। तो आशा करते हैं आप लोगों को समझ में आ गया होगा सही ढंग से क्या है नहीं है। तो अब बात करते हैं, चिकन मेश दो टाइप के होते हैं, एक फाइबर मेश में आता है, एक चिकन मेश में आता है, ठीक है। तो आप कोई भी लगा के आप यूज़ करके अपने घर को अच्छा बना सकते हैं, सुरक्षित बना सकते हैं, नहीं तो क्रैक आने से घर का पूरा लुक ही बदल जाता है। तो ये चीज़ें होती है। हालांकि ये क्रैक आने से घर कमज़ोर नहीं होता है, नॉर्मल क्रैक होता है, बट ये क्या है कि लुक ही आपका चेंज कर देगा, कुछ अजीब सा ही लगेगा। तो इसके रिलेटेड और क्या जानना है हमें कमेंट करके पूछ ले हमसे, ठीक है। फिर मिलता हूँ अगले वीडियोस में।